अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अली असगर है और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं closing percentage for MBBS in session 2022 and 2023। 2022 और 2023 के सेशन में जो MBBS की ओपन मेरिट पर क्या परसेंटेज रही है, आज की इस वीडियो में उसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आज के इस लेक्चर को शुरू करने से पहले एज़ यूजुअल आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जो कि Sindh Board Teaching के नाम से है, तो काइंडली आज ही आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी अपलोड करदा तमाम इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको रिसीव हो सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डाउ मेडिकल कॉलेज की हम बात करेंगे। डाउ मेडिकल कॉलेज जो कि सिंध की नंबर वन मेडिकल कॉलेज है, जिसकी ओपन मेरिट की जो सीट्स हैं MBBS के लिए वो 237 हैं और ऑफिशियली 237 जो लास्ट ईयर जिसका मेरिट नंबर था उसकी परसेंटेज थी 87.121%। याद रखिएगा ये ऑफिशियल मेरिट लिस्ट थी जो डाउ की तरफ से जो है वो इशू की गई थी। उसमें मेरिट नंबर 237 जिस स्टूडेंट का नंबर है उसकी परसेंटेज है 87.121%, जबकि अक्सर जो है वो 237 ऑफिशियल सीट्स के बाद कुछ वेटिंग लिस्ट की जो है वो सीट्स होती हैं। ये याद रखिएगा ये तमाम सीट्स जो हम डिस्कस करने जा रही है कराची वालों के लिए। तो 237 के बाद भी 5-6 स्टूडेंट वो होते हैं जो वेटिंग लिस्ट में होते हैं, उनका नाम भी अक्सर आ जाता है। तो आप अप्रोक्सीमेट आइडिया लगाएं कि 87% कम से कम चाहिए एग्रीगेट, मैट्रिक, इंटर और mdcat का स्कोर मिलाकर अगर आपकी 87 तक परसेंट आती है तो आप डाउ मेडिकल कॉलेज के लिए एलिजिबल होंगे। तो ये ओपन मेरिट का है। सेल्फ फाइनेंस का डेटा लेना थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि सेल्फ फाइनेंस में बहुत से बच्चे वो होते हैं जो फाइनेंशियली अफोर्ड कर पाते हैं, बहुत से नहीं कर पाते हैं, तो उसका डेटा थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है। लेकिन उसका रफ आइडिया हम लगा सकते हैं कि जो मेरिट की परसेंटेज होती है उससे दो परसेंट अगर आप कम कर लो, अगर आपका एग्रीगेट 85 तक आ सक आ सकता है तो आप सेल्फ फाइनेंस पर जो है वो डाउ मेडिकल कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। याद रखिएगा सेल्फ फाइनेंस की तमाम सीट्स जो हैं डाउ मेडिकल कॉलेज में सिर्फ कराची की डोमिसाइल वालों के लिए। इंटीरियर सिंध का कोई स्टूडेंट डाउ मेडिकल कॉलेज में सेल्फ फाइनेंस पर एडमिशन नहीं ले सकता, जबकि ओपन मेरिट्स पर जो है वो इंटीरियर सिंध वालों की जो सीट्स हैं क्राइटेरिया के मुताबिक वो ले सकते हैं, लेकिन सेल्फ फाइनेंस की कोई सीट्स जो है वो इंटीरियर वालों के लिए नहीं है। सेकंड नंबर पर आता है सिंध मेडिकल कॉलेज जो कि जिन्ना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंडर है, जो कि सिंध की सेकंड नंबर की टॉप मेडिकल यूनिवर्सिटी है। ओपन मेरिट पर इसकी जो सीट्स हैं ओपन मेरिट पर जिसका नंबर 515 तक आता है वो ऑफिशियली सिंध मेडिकल कॉलेज के लिए एलिजिबल होता है। तो लास्ट ईयर जिसका मेरिट नंबर पूरे कराची की बात हो रही है 515 तक रहा, तो 84.74741% तक परसेंटेज थी जिस स्टूडेंट की, वो सिंध मेडिकल कॉलेज के लिए एलिजिबल हुआ। जबकि आपको मालूम है वेटिंग लिस्ट का थोड़ा क्राइटेरिया होता है, कुछ स्टूडेंट डाउ में चले जाते हैं वेटिंग वाले, तो सिंध की ऊपर की सीट्स कुछ खाली हो जाती हैं। इसी तरीके से सिंध की जो नीचे की वेटिंग लिस्ट की है, तो मतलब आप समझ लें 535 मेरिट नंबर तक जो स्टूडेंट होता है वो सिंध मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेने में कामयाब हो जाता है। तो अप्रॉक्सीमेट अगर आइडिया लगाई जाए तो 84.5% कम अज़ कम चाहिए सिंध मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए। Karachi medical and dental college के एम डी सी की हम बात करेंगे। ओपन मेरिट पर जिसका मेरिट नंबर 815 तक आया वो Karachi medical and dental college के एम डी सी में एडमिशन लेने में कामयाब हुआ। 82.98% ऑफिशियल लिस्ट के मुताबिक जो है वो जिसकी परसेंटेज रही वो के एम डी सी में एडमिशन के लिए एलिजिबल हुआ। लियारी मेडिकल कॉलेज, शहीद मोहतरमा Benazir Bhutto medical college, open merit number जिसका 835 तक रहा। याद रखिएगा ये ओवरऑल कराची की बात हो रही, किसकी बात हो रही है? ओवरऑल कराची की बात हो रही है। तो मेरिट नंबर 835 तक जो रहा जिसमें की परसेंटेज 82.859%। देखो कितना फ़र्क है, 815 और 835 में 20 स्टूडेंट और ऐड हो जाते हैं, लेकिन पॉइंट परसेंटेज का कितना फ़र्क है, वहाँ 82.9 है और यहाँ 82.8 है, जस्ट पॉइंट वन में 20 स्टूडेंट आ रहे हैं। तो 82.8% तक जो आया वो लियारी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेने में कामयाब हुआ। याद रखिएगा ये ओवरऑल कराची की सीट्स की बात करेंगे। लियारी मेडिकल कॉलेज की जो इंटीरियर की सीट्स हैं वो अलग है, डिस्ट्रिक्ट वाइज सीट्स जो हैं वो अलग है। जैसे लियारी टाउन, गडाप टाउन, केमारी टाउन, उनकी जो सीट्स डिस्ट्रीब्यूशन है वो क्या है, वो अलग अलग हैं। तो उस हिसाब से वहाँ क्या होती है, सीट डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से एडमिशन होता है, तो वहाँ कम परसेंटेज पर भी एडमिशन हो जाता है, वो कोटा सिस्टम है इस वजह से। Closing percentage of LUMS 2022 and 23 session for MBBS, जिसमें सबसे पहले बदीन डिस्ट्रिक्ट की हम बात करेंगे। डिस्ट्रिक्ट बदीन की ओपन मेरिट्स की जो सीट्स हैं वो 30 हैं और इसकी क्लोजिंग परसेंटेज जो लास्ट ईयर रही 85.9%। यहाँ पर भी है कि वेटिंग लिस्ट में एक आध सीट्स हो जाती है, एक या दो, तो इसी तरीके से जो है वो 85.9 क्लोजिंग थी। डिस्ट्रिक्ट हैदराबाद की 41 सीट्स हैं और इसकी क्लोजिंग परसेंटेज रही 84.25%। जामशोरो डिस्ट्रिक्ट की 16 सीट्स थी और लास्ट टाइम इसकी क्लोजिंग परसेंटेज थी 84.09। मटियारी डिस्ट्रिक्ट की टोटल 13 सीट्स हैं और इसकी क्लोजिंग परसेंटेज थी 82.5। मीरपुर खास की सीट्स की तादाद है 27 और यहाँ कंपटीशन लगभग अब तक के तमाम डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा रहा, 86.27 परसेंटेज जो है वो क्लोजिंग परसेंटेज थी। बेनज़ीराबाद की जो सीट्स हैं वो 30 है और यहाँ की क्लोजिंग परसेंटेज percent. Sanghar 37 seats हैं और इसकी क्लोजिंग परसेंटेज 85.4 परसेंट। सुजावल जो है इसकी सीट्स की तादाद जो है वो 14 है और इसकी क्लोजिंग परसेंटेज 84.44 परसेंट। इसी तरीके से जो है वो टंडो अल्लाह यार की अगर हम बात करेंगे, डिस्ट्रिक्ट की 13 सीट्स हैं और क्लोजिंग परसेंटेज 83.77 परसेंट। टंडो मोहम्मद खान जो है उसकी सीट्स हैं वो 12 हैं और उसकी क्लोजिंग परसेंटेज जो लास्ट टाइम रही 83.6। थरपारकर सीट्स की जो तादाद है वो 26 और क्लोजिंग परसेंटेज इसकी भी 87 में रही है, 87.38, जो कि अब तक की जो मीरपुर खास का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया उन्होंने, 83 87.38 क्लोजिंग थी। ठट्टा डिस्ट्रिक्ट जो है वो 17 सीट्स है और इसकी क्लोजिंग परसेंटेज 83.51। उमरकोट की जो है वो टोटल सीट्स है वो 18 है और इसकी क्लोजिंग परसेंटेज भी 87.26 परसेंट रही है। तो ये थी क्लोजिंग परसेंटेज। अब तक हमने आज की इस वीडियो में कुछ सीट्स को हमने डिस्कस किया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में दूसरी मेडिकल कॉलेजेस की जो क्लोजिंग परसेंटेज रही है ओपन मेरिट पर, तो वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो उसको देखने के लिए हमारे इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।